हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। लेटेस्ट अपडेट के लिए शेयर करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, जहां पर चयनित अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती पात्रता परीक्षा वर्ग एक और दो अपने सिलेक्शन के होने के बाद भी नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी न होने की वजह से अपनी ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ जो अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग तीन से उम्मीद लगाए हुए हैं उनकी कई बार उम्मीदें टूट चुकी हैं। दोस्तों, कई बार परीक्षा स्थगित हुई, कई बार नई डेट आई और ये सिलसिला लगातार जारी है। तो दोस्तों, इसी के संबंध में एक व्यावसायिक परीक्षा मंडल का पीईबी का एक लेटेस्ट अपडेट आया है जो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। और उसमें दोस्तों प्रमुख पॉइंट रहेंगे कि पदों की संख्या को डिस्क्लोज क्यों नहीं किया गया, कब ये परीक्षा स्टार्ट होगी, चूंकि आरक्षक की परीक्षा बीच में आ रही है तो आखिर क्या स्ट्रेटजी रहेगी पीईबी की, और साथ ही उनके अधिकारी क्या कहते हैं, इस बारे में बातचीत करेंगे। दोस्तों, ये न्यूज़पेपर की कटिंग के माध्यम से मैं आप लोगों को सब बताने की कोशिश करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप ये देख सकते हैं, देखिए दोस्तों, ये लेटेस्ट अपडेट है आपके सामने कि प्राइमरी शिक्षक भर्ती परीक्षा के इंतजार में साढ़े छह LAKH युवा, दोस्तों साढ़े छह LAKH फॉर्म इसमें भराए गए थे। चलिए दोस्तों, आगे है कि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड परीक्षा कब होगी ये अब तक तय नहीं हो सका है। इस परीक्षा के लिए प्रदेश भर से साढ़े छह LAKH युवाओं ने आवेदन किया था। पीईबी की वेबसाइट पर जल्द परीक्षा की नई तारीख तय करने की बात कही जा रही है। पीईबी के अधिकारियों के मुताबिक आरक्षक भर्ती परीक्षा की अंतिम तारीख तय होने के बाद ही प्राइमरी शिक्षक भर्ती परीक्षा की तारीख तय हो जाएगी। दोस्तों, अभी हमको मालूम है कि आरक्षक की जो भर्ती है वो अब मार्च से बढ़ाकर के अप्रैल में कर दी गई है। तो दोस्तों, निश्चित रूप से इनका कहना है ऑफिसर्स का कि अब जो है ये इसकी आरक्षक की भर्ती प्रक्रिया के बाद ही इसकी डेट निश्चित की जाएगी। तो बिल्कुल यहां पर स्पष्ट हो गया कि अभी ये एग्जाम नहीं होना है, आरक्षक की परीक्षा के बाद ही होगा। अब आगे कहते हैं कि पीईबी पूर्व में प्राइमरी शिक्षक भर्ती परीक्षा एक बार फिर स्थगित कर चुका है। यह परीक्षा पहले 18 जनवरी से शुरू की जाना थी। पीईबी अब तक चार बार इस परीक्षा को स्थगित कर चुका है। बार बार परीक्षा स्थगित होने से आवेदन कर चुके करीब साढ़े छह LAKH अभ्यर्थी परेशान हैं। इससे पहले पीईबी ने 2 जनवरी का शेड्यूल जारी किया था, लेकिन परीक्षा की तैयारी न होने के कारण इसे 18 जनवरी से कराने का निर्णय लिया गया। वेबसाइट पर उन्होंने शेड्यूल भी जारी किया, लेकिन फिलहाल इसे स्थगित कर दिया गया। अब दोस्तों, पीईबी के शेड्यूल अनुसार पूर्व में यह परीक्षा 25 अप्रैल 2020 से शुरू होना थी, लेकिन कोरोना वायरस के कारण और लॉकडाउन के कारण परीक्षा स्थगित कर दी गई। इसके बाद 19 सितंबर की तारीख तय की गई, लेकिन प्रदेश में कोरोना की स्थिति को देखने के बाद परीक्षा को एक बार फिर से स्थगित कर दिया गया। तो मालूम है कि व्यापम ने सन 2013 में शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित की थी। दोस्तों, उसके बाद अब ये परीक्षा आयोजित की जा रही थी और वो भी चार बार स्थगित की जा चुकी है। दोस्तों, उस समय जो फॉर्म भरे थे वो भरे हुए थे दस लाख अभ्यर्थियों ने, लेकिन इस बार छह लाख क्यों है उसका कारण भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। उस समय ये परीक्षा ऑफलाइन आयोजित की गई थी। पीवी के अधिकारियों के मुताबिक पीवी की ये दूसरी सबसे बड़ी ऑनलाइन परीक्षा है। उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती में करीब साढ़े तीन लाख आवेदन प्राप्त हुए थे। वहीं पटवारी परीक्षा के लिए पीवी को दस लाख से अधिक आवेदन प्राप्त हुए थे। अब दोस्तों, जो प्रश्न आता है कि आखिर इसने फॉर्म पिछली बार की अपेक्षा कम क्यों रहे, व्यापम ने जो सोचा था कि इस बार भी 10 से 12 लाख के बीच फॉर्म आएंगे, लेकिन इसका सबसे बड़ा कारण था इनकी RULEBOOKमें पदों को शो नहीं करना और इसको मात्र एक पात्रता परीक्षा के रूप में ही मानना। लेकिन दोस्तों, ऐसा पहले नहीं था। आप देख सकते हैं कि 2019 में एक ड्राफ्ट तैयार किया गया था। उस ड्राफ्ट में 9500 पदों का जिक्र था, यानी कि प्राथमिक भर्ती परीक्षा के माध्यम से प्राथमिक स्कूलों में, विद्यालयों में 9500 पद खाली थे और उनको भरना इसमें शामिल किया गया था। दोस्तों, एक बात और इसमें विशेष है कि जो अधिकारी वर्ग थे वो इसकी RULEBOOKमें इन पदों को इंक्लूड करने की बात कर भी रहे थे, उन पदों को डिस्क्लोज करने की बात कर भी रहे थे, लेकिन फिर ना जाने क्या हुआ, क्या मीटिंग हुई मंत्री की इनके साथ में कि इन्होंने उस पद को डिस्क्लोज नहीं किया और बिना पद को दिखाए ही परीक्षा के लिए जो RULEBOOK है वो निकाल दी और उसमें कॉलम दे दिया कि ये केवल मात्र एक पात्रता परीक्षा है और इसकी कुछ अवधि उन्होंने निश्चित कर दी। तो दोस्तों, ये स्थिति बनी हुई थी। तो आपके सब डाउट क्लियर हो गए होंगे कि अब ये जो एग्जाम है ये कब होगा। ये होगा अप्रैल के बाद में, जबकि आरक्षक भर्ती की परीक्षा हो चुकी होगी, उसके बाद में डेट तय की जाएगी पीबी के द्वारा। और ये वेबसाइट पर, जो पीबी की वेबसाइट है अधिकृत, वहां पर आप लोग इसको उस समय देख पाएंगे। ये कहना है पीबी के अधिकारी का। और दोस्तों, ये भी मैंने बताया कि ये डिस्क्लोज होना थी, तो इसका मतलब ये है कि यदि प्राथमिक पात्रता परीक्षा होती है तो 9500 पद खाली हैं इनके हिसाब से। वैसे पदों की संख्या तो टोटल बहुत ज्यादा है, लेकिन उस समय के हिसाब से देखें तो लगभग 10,000 के आसपास पद निकल करके सामने आ रहे हैं। दोस्तों, पद जाहिर ना करने का, डिस्क्लोज ना करने का एक मंशा यह भी हो सकती है कि सीएम राइज योजना, सीएम राइज योजना दोस्तों अभी की नहीं है, ये काफी पुराना इस पर कार्य चल रहा था और ये गवर्नमेंट के दिमाग में थी कि आगे आने वाले समय में हम विभिन्न स्कूलों को, विद्यालयों को मर्ज करने के बाद में उस सीएम राइज योजना के तहत एक बहुत ही उत्कृष्ट आधुनिक विद्यालय की स्थापना करेंगे जो कि बच्चों के सर्वांगीण विकास में अति सहायक होगा। और इसका जो है नेगेटिव प्रभाव क्या पड़ेगा कि स्कूल बंद हो जाएंगे, छोटे-छोटे स्कूल गांव के बंद हो जाएंगे 3-4 किलोमीटर के दायरे में, और उनसे मिलकर के एक बड़ा स्कूल बना दिया जाएगा। तो निश्चित रूप से पदों की संख्या में कमी होगी, ये ऐसा भी कुछ गवर्नमेंट ने सोच करके रखा है।
तो दोस्तों, यदि वो डिस्क्लोज कर देते कि दस हज़ार पोस्ट हैं और भर्ती करने के बाद में भी ये चीजें नहीं आ पाती सामने, तो निश्चित रूप से एक बहुत बड़ा आंदोलन और जो विद्यार्थी हैं उनमें काफी रोष होता कि आपने RULEBOOKमें साढ़े नौ हजार लिखा है, लेकिन यहां पर आपने साढ़े नौ हजार, दस हजार पदों पर भर्ती नहीं की है। तो दोस्तों, ये जो है बड़ी शातिर है गवर्नमेंट, आगे की सोच करके चलती है, इसीलिए उन्होंने इस पात्रता परीक्षा में किसी भी प्रकार का डिस्क्लोज नहीं किया है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी और विशेष बात इसमें यह है कि अब ये मान के चलो कि अप्रैल तक तो कोई डेट डिसाइड होना ही नहीं है, उसके बाद में ही कोई डेट आएगी। लेकिन फिर भी चूंकि ये एग्जाम करवाना है, फीस ले चुके हैं, तो परीक्षा तो होगी, इसलिए सभी लोग अपनी तैयारी जारी रखें। और हाँ, मैंने एक आंदोलन की ओर बात की थी कि पदों की संख्या को डिस्क्लोज कर दे गवर्नमेंट तो बहुत अच्छा रहेगा, तो इसके लिए भी प्रयास किए जाने चाहिए। तो दोस्तों, बने रहिएगा मेरे साथ वी डबल आई सी में, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को। धन्यवाद।